जैए शनीदेव मित्रों मैं सचिन शर्मा आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूँ और शनीदेव से प्रात्ना करता हूँ कि आप सभी लोगों को अपना आशिरवात प्रतान करें और आप सभी लोगों की मनों कामना पूर्ण करें मैं अपने सबी सब्सक्राइबर्स का धन्यवाद करता हूँ राशा करता हूँ कि आप लोगों का सपोर्ट मुझे ऐसे ही मिलता रहेगा और मैं आप लोगों के लिए अपनी पूरी महनत से हर महीने का राशी फल बनाता रहूँगा हम इस वीडियो में सिर्फ विडिशब लगन के जातकों के लिए जुलाई 2021 कैसा रहेगा सिर्फ उस पर चर्चा करेंगे देखे इस वीडियो के लग़़ग सेक्षन में हम चर्चा करेंगे आपके कैरियर संबंदित जुलाई का महीना कैसा रहेगा आपके फाइनेंस संबंदित जुलाई का महीना कैसा रहेगा आपके रोमान संबंदित जुलाई का महीना कैसा रहेगा आपके फैमिली संबंदित जुलाई का महीना कैसा रहेगा आपके स्वास्ते संबंदित जुलाई का महीना कैसा रहेगा औरंत में हम चर्चा करेंगी उन महतपूर उपायों की जिन्हें जुलाई के महीने में करने से आपको लाग प्राप्त होगा तो यदि आपके कुंडली के पर्थम भाव में दो नंबर लिखा है और उसके साथ उसी भाव में LA लिखा है जैसा कि आप देख रहे हैं और यदि आप अपनी कुंडली हिंदी में देख रहे हैं तो आप पर्थम भाव में LA के स्थान पर हिंदी में ला लिखा होगा तो यह मासिक राशी फल जुलाई 2021 आपके लिए हैं बाकी सबी लगन के लिए आप मेरे दूसरे वीडियो देख सकते हैं देखें इस महीने में सूरे देव का और मंगल देव का बहुत ही महतवपूर राशी परिवर्तन हैं और इन राशी परिवर्तन का आपके कैरियर पर आपके पारिवारी की जीवन पर आपके स्वास्ते पर आपके फाइनेंस पर क्या पर भाव बढ़ सकता है इन सभी विश् चलिए आगे बढ़ते हैं और सरपर्थम बात करते हैं कि जुलाई का महिना आपके कैरियर संबंदित कैसा रहेगा एक से छे जुलाई तक का समय आपके कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं यहां बुद और राहू की यूति आपकी कुंडली के लगन भाव में है सूरे देव आपकी कुंडली के दूसरे भाव में है मंगल देव और शुकर देव की यूति आपकी कुंडली के तीसरे भाव में है केतु आपकी कुंडली के सब्तम भाव में है गुरु आपी कुंडली के दशम भाव में है शनीदेव आपी कुंडली के नवम भाव में है तो चली चर्चा करते हैं कि इन सभी ग्रहों का आपके कैरियर पर क्या पर भाव पड़ सकता है यहाँ पर सूरेदेव आपी कुंडली के दूसरे भाव में है जैसा आप देख रहे हैं दूसरे भाव में सूरेदेव का होना आपको आपके लक्षे को प्राप्त करने के लिए पैशनेट अर्थात अधिक उत्साहित बनाता है आप अपने कारे के परती अधिक उत्साहि रहते हैं आप किसी परकार से आगे बढ़ना चाहते हैं यहां पर सूरेदेव आपको प्रापर्टी में निवेश करने के लिए भी प्रिरित करते हैं और यदि आप किसी परकार कोई वाहन भी खरीदना चाहते हैं तो उसमें भी सूरेदेव का ये प्लेस्मेंट साहिय अक्सित होता है यहां आपके परिवार में आपके कुटुम्ब में जो छवी है वो सुधती है आप यदि किसी परकार का कोई फैमिली बिजनस चला रहे हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलने की संभावना बहुत अतिक बनती है जो स्टुडेंट्स हायर स्टुडीज के लिए विदेश जाकर पढ़ना चाते हैं उनके लिए भी ये प्लेस्मेंट सूरेदेव का जो प्लेस्मेंट है दूसरे भाव में ये आपको सहायक्सित होता है ये आपको बहुती शुब अवसर परदान करता है ऐसे विद्यार्थियों के लिए ये सकालात्वक परिणाम देगा सूरेदेव का दूसरे भाव में होना आपके स्वास्ते पर क्या परभाव डाल सकता है इस पर हम अपने स्वास्ते संबंद सेक्शन में चर्चा करेंगे वर्तमान समय में राहू और बुद्ध की यूती आपी कुंडली के लगन भाव में हैं जिसके कारण आपकी सोच में एक अस्थिरता आ सकती है आपका फोकस आपकी एकागरता यहां कम हो सकती है आप विभिन विभिन दिशाओं में सोचने पर मजबूर हो सकते हैं जिसके का पर इसका नकारात्मक परभाव पड़ सकता है जो लोग पार्टनर्शी बिजनस में हैं इस समय आपको बहुत अधिक सावधान रहना होगा यहां आपकी पार्टनर्शी बिजनस को लेकर मांसिक तनाव बहुत अधिक बढ़ सकता है आप अपने पार्टनर्शी बिजनस के पर में अर्थात करक राशी में आपकी कुंडली के तीसरे भाव में हैं ये आपके confidence को अर्थात आपके आत्म विश्वाश को अधिक बढ़ा सकता है आप यहां किसी भी परकार का कोई निरणे जल्दबाजी में ले सकते हैं जिसके कारण आपकी मांसिक परिशानी आने वाले समय में बढ़ सकती है जब मंगल देव कुंडली के तीसरे भाव में होते हैं तो ऐसे जातक को किसी भी परकार का नया कार्रे करने से पूर्व किसी experience व्यक्ति की सलहा अवश्य लेनी चाहिए मंगल देव का तीसरे भाव में होना जातक को अधिक उग्र बनाता है यहां पर आप किसी के द्वारा दी गई दिशा का पालन नहीं करते हैं और ना ही आपको दूसरों के द्वारा दी गई सलहा पसंद होती हैं जिसका आपके वैवाही के जीवन पर क्या प्रभाव पढ़ सकता है इस पर भी हम अपने family related section में चर्चा करेंगे यहां पर आपके काररे को लेकर आपके business को लेकर यात्राएं बहुत अदिक बढ़ सकती हैं इन यात्राओं से आपको आने वाले समय में लाब मिलने की संभावना भी बनी हुई है वर्तमान समय में शनीदेव आपकी कुंडली के नवम भाव में है और वर्तमान समय में वक्रियावस्था में आपकी कुंड भाव देखने को मिल सकता है यहां शनीदेव द्वारा आपको आपके कार्य में आपके business में विदेश यात्राओं भी देखने को मिल सकती है आप विदेश जा सकते हैं और यदि आप विदेश में सैटल होना चाहते हैं तो उसमें भी ये सहायक सिद होगा आपको यहां धार में किस्थल पर भी यात्राएं करने का अफसर प्राप्त हो सकता है यहां शर्णिदेव आपी कुंडली के नवम भाव में हैं तो आपको अपने पिता और अपने गुरु का सदैव आदर करना चाहिए और यदि आप से किसी परकार की कोई गलती हुई है और यदि आपने किसी परकार का अपमान इन लोगों का किया है अत्वा गलत विहवार किया है तो आपको इसमें शमा मांगनी चाहिए जिससे शर्णिदेव द्वारा नकार अत्मक परभाव आपको कम देखने को मिलेंगे जो जाता के अपने पिता और अपने गुरु जनों का आदर सम्मान करता ह उन्हें शनीदेव नवम भाव में अपनी दशा में बहुत ही शुब फल देते हैं आपको आपका भागय साथ देता है आपके कारे कभी रुखते नहीं है शनीदेव की दृष्टी आपके कुंडली के लाभाव पर है जिसके कारण आपकी मेहनत अनुसार जो फल मिलना चाहिए उसमें थोड़ी कमी आ सकती है ये कमी तब तक है जब तक शनीदेव वक्री अवस्था में आपके कुंडली के नवम भाव में है शनिदेव की दिरिष्टी आपकी कुंडली के लाब भाव में है जिसके कारण आपके वर्कलोड में बढ़ोती भी हो सकती है जिसके कारण आपका मानसिक तनाव आपके कारणे को लेकर बढ़ सकता है वर्तमान समय में गुरू आपके कुंडली के दशम भाव में है आपको आपके केरियर में एक स्थिर्ता देता है गुरू का दशमभाव में होना आपको परोपकारी बनाता है आप दूसरों की मदद भी करते हैं यहां पर आपके आसपास के लोग आपसे किसी परकार की उमीद रखते हैं आपसे मदद की उमीद सदय आफ दोसरों को रहती है यदि आप नौकरी ढूंड रहे थे और उसमें आपको सफलता नहीं मिल पा रही थी तो उसमें आपको सफलता मिलने की संभावना यहां बहुत अधिक है जिसके कारण आपके कारे में आपकी नौकरी में एक स्टेबिलिटी अर्थात इस्थिरता भी आपको गुरू के इस प्लेस्मेंट से आती दिखाई देगी यहां पर गुरू के इस प्लेस्मेंट से ऐसे जातकों को अधिक लाब मिल सकता है जो लोग अपने जन्म स्थान पर ही कुछ कार्य कर रहे हैं अत्वा यदि आप अपने जन्म स्थान पर ही अपना बिजनस कर रहे हैं तो उसमें आपको अधिक लाब हो सकता है 6-16 जुलाई तक का समय आपकी कुण्डली को जिस प्रकार दिखेगी जिसके कारण यहां आपके परिवार में आपकी कुटुम्भ में परतिष्ठित छवी बनेगी आपका यदि किसी परकार का कोई फैमिली बिजनस है तो उसमें आपको बहुत ही शुब अवसर देखने को मिलेंगे जो लोग वाइस रिलेटेड कारणे से जुड़े हैं जुलाई तक का समय आपकी कुटुम्भ में है जैसा आप देख रहे हैं जिन जातकों की जनम कुटुम्भ में सुरे देव तीसरी स्थान पर होते हैं ऐसे जातक पॉलिटिक्स में अर्थात राजनीती में अपना कैरियर बनाते हैं और उन्हीं राजनीती में अच्छे अवसर भी प्राप्त होते हैं ऐसे जातक पब्लिक डिलिंग अत्वा पब्लिक सर्विस में भी बहुत उचाईयों पर जाते हैं यहां पर मंगल देव और सूरेदेव की यूति आपके कुर्णली के तीसरे भाव में है तो यहां आपको किसी भी परकार के लड़ाई जगड़े से थोड़ा दूर रहना है यहां पर आपके कार्य स्थान पर वाद विवाद बहुत अधिक बढ़ सकता है इस यूति के कारण आपकी चवी आपके आसपास के लोगों में खराब भी हो सकती है आपको लोग अडियल सो भाव का व्यक्ति भी कह सकते हैं सूरेदेव का तीसरे भाव में होना आपको दूसरों के द्वारा दिये गए आइडिया को असानी से सुईकार ने नहीं देता अर्थात आपको अध रहते हैं वर्तमान समय में शुक्रदेव आपकी कुंडली के तीसरे भाव से आपकी कुंडली के चोथे भाव में हैं शुक्रदेव आपकी कुंडली के लगनेश हैं और वर्तमान समय में चोथे भाव में हैं जिसके कारण आपको प्रोपर्टी से सम्बंदित किसी परकार क अक्समात लाब मिल सकता है आपको आपकी नौकरी में आपकी बिजनस में भी बहुती शुब अउसर देखने को मिलेंगे इसका आपके पारिवारी की जीवन पर भी क्या प्रभाव पढ़ सकता है इस पर हम अपने family related section में चर्चा करेंगे 20-30 जुलाई तक का समय आपकी कुंडली को जिस परकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर मंगल देव का गोचर आपकी कुंडली के तीसरे भाव से आपकी कुंडली के चौथे भाव में है जो इस महीने का सबसे महतपूर्ण राशी परिवर्तन है क्योंकि मंगल देव का चौथे भाव में होना आपके कैरियर के लिए बहुत ही महतपूर्ण रहेगा यहां से मंगल देव की दृष्टी आप ही कुंडली के दशम भाव पर होगी जिसके कारण आपको अपने कार्य में एक सकारातमक उर्जा का प्रभाह होता महसूस होगा आप में यदि किसी परकार के कोई अपने कार्य को लेकर अपने बिस्नस को लेकर आ गई थी, वो यहां समाप्त होगी मंगल देव का चौथे भाव में होना आपके पारिवारे के जीवन पर क्या प्रभाव डालेगा इस पर हम अपने family related section में चर्चा करेंगे आप यदि खेल कूद के कारे से जुड़े हैं आप यदि armed forces में हैं आप यदि sales and marketing जैसे कारे में हैं तो ये था आपके carrier संबंदित जुलाई का महीना कैसा रहेगा तो चली आगे बढ़ते हैं बात करते हैं आपके स्वास्ते संबंदित जुलाई का महीना कैसा रहेगा 14 जुलाई तक का समय आपको आपके स्वास्ते को लेकर थोड़ा सा अफ़धान रहना होगा यहां सूरे दिव आपके कुंडली के दूसरे भाव में है यदि आपको ब्रेन से संबंदित अर्थाद आपके मस्तिश्क से संबंदित किसी परकार की कोई समस्या है जैसे माइगरेंट, डिप्रेशन तो वो आपको यहां अधिक परिशानी में डाल सकती है 3-5 जुलाई और 21-23 जुलाई तक का समय आपको बहुत अधिक साफधान रहना होगा यहां आपको नीद आने में समस्या हो सकती है यहां आपको बेचैनी बहुत अधिक महजूस हो सकती है जिसके कारण आपका मानसिक तना बहुत अधिक पढ़ सकता है आप मेडिटेशन अवश्य करें आपको लाब मिलेगा तो यह था आपके स्वास्ते संबंद जुलाई का महीना कैसा रहेगा तो चलिए आपके बढ़ते हैं बात करते हैं आपके फाइनेंस और वित संबंद जुलाई का महीना कैसा रहेगा आपको 16-24 जुलाई तक का समय आपके finances में आपके वित में अक्समात ला मिलने की संभावना बनी हुई है यहाँ पर आपके savings में तीवरता से व्रिद्धी होने की संभावना है जिसके कारण आपका आपके finances को लेकर किसी प्रकार का जो मान सिक्तनाव चल रहा था वो यहाँ दूर होता दिखाए देगा 19-21 जुलाई की बीच आपके खर्चे अधिक बढ़ सकते हैं यहाँ आप किसी भी प्रकार के व्यर्थ खर्चों से बचें किसी भी प्रकार का कोई व्यर्थ खर्चा आपने नहीं करना है इसका आप विशे ध्यान रखें इस समय आप किसी प्रकार का कोई निवेश भी ना कीजे अन्य था यह समय आपको समस्या में डाल सकता है यहाँ आप किसी को उधार भी ना दे तो यह था आपके फाइनेंस और फिट संबंदित जुलाई का महीना कैसा रहेगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं बात करते हैं आपके रोमैंस और प्रेम संबंदित जुलाई का महीना कैसा रहेगा जो लोग सिंगल है वो 15 से 19 जुलाई के बीच आप किसी प्रकार के रिलेशनशिप में आप किसी प्रकार के प्रेम संबंद में पढ़ सकते हैं देगे जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनको 16 से 20 जुलाई तक का समय थोड़ा अधिक सतर्क रहना होगा ये समय आपके रिलेशनशिप में आपके प्रेम संबंदों में तनाव उत्वपन कर सकता है आपको यहाँ अपने क्रोध पर भी नियंतरन रखना होगा आपको अपने प्रेम संबंदों को मजबूत रखने के लिए थोड़ा फ्लेक्सिबल होना होगा अर्थात आपको सामने वाले की बात को भी थोड़ा समझना होगा उसकी बात की भी इंपोर्टेंस को आपने समझना होगा आपको थोड़ा सयम रखना होगा अन्य था आपका मांसिक तनाव आपके रिलेशन्शिप को लेकर बढ़ सकता है तो ये था आपके रोमांस और प्रेम संबंद जुलाई का महीना कैसा रहेगा तो चलिए आगर बढ़ते हैं आपके पारिवारिक जीवन में तनाव बहुत अधिक बढ़ा सकता है आपको थोड़ा फ्लेक्सिबल रहना होगा आपकी प्रवर्ति यदि छोटी छोटी बातों को लेकर तनाव बढ़ानी की है तो इस समय आपको थोड़ा सयम रखना होगा आप यदि इमोशनल हैं तो आपको अपने इमोशन्स पर काबू रखना होगा अन्य था ये समय आपको अमान सिक तनाव बहुत अधिक बढ़ा सकता है आपको क्या उपाय करने हैं मैंने उपाय सेक्शनें बताए हैं आप वो अवश्य करें आपको लाब मिलेगा यहां पर आपका आपकी माता को लेकर भी तनाव बढ़ने की सम्भावना बनी होई है तो ये था आपके परिवार संबंदे जुलाई का महिना कैसा रहेगा तो चलिए आगर बढ़ते हैं बात करते हूं मैं तो पुरुन उपायों की तो आपको राहू की बीज मंतर का जाप रोज सूर्यास्त के बाद एक सुआडबार करना है जो है ओम राम रिम रोम जेरावे नमहा आप 28 जुलाई को प्राते 5 बच कर 50 मिनट से शाम 6 बच कर 55 मिनट के बीच एक लाल रंग का कपड़ा जो की 2 मिटर होगा 11 हनुमान 40 और लाल मसूर की दाल का दान किसी हनुमान जी के मंदिर में वश्य करें देगे इस तिथी का और इस समय का विशे ध्यान रखिए ये आपके लिए अत्यांत लाबकारी रहेगा आप रोज सूर्यास्त के बाद कुतों को अत्वा मचलियों को भूजन अवश्य करवाएं जिन जातकों का विवा नहीं हो पा रहा है उनको 7 जुलाई और 21 जुलाई को परदोश वरत करना है इस दिन आप सूर्य हुद्य होने से पूर वूठे सनान करें शिव मंदिर जाएं वहाँ बैठकर आपने एक सुवाडबारों में शिवय मंदिर का जावा अपने करना है इस दिन आप शिव चालिसा पड़ें छोटी कन्याओं को भूजन किलाएं इस से आपकी मनो कामना पूर्ण होगी विवाद इमें जो भी अर्चने आप फेस कर रहे हैं वो आपकी दूर होती दिखाई देंगी तो ये थे वो भैतपूर्ण उपाएं जने जुलाई के महीने में करने से आपको लापराप्त होगा तो ये था विर्शब लगन के जातकों के लिए जुलाई 2021 कैसा रहेगा शनी दिवाब सभी लोगों कर अपना आशिरवाद बना कर रखें धन्यवाद